हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ advocate and law lecturer Pankaj Wadhwani और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Law Easy. पिछले कुछ लेक्चर्स में जब मैंने कानून के अलग-अलग बिंदुओं को स्पष्ट किया था, तब कुछ मेरे junior advocates और कुछ law स्टूडेंट्स के मेरे पास फ़ोन आए, कई जूनियरशिप जो कर रहे हैं एडवोकेट्स उनके कॉल आए, मैसेजेस आए कि सर कृपया एक वीडियो प्लीडिंग ड्राफ्टिंग पे बनाएँ, क्योंकि they are getting problem in drafting. Legal drafting करने में अनेक स्टूडेंट्स को थोड़ी दिक्कत आती है। अनेक स्टूडेंट्स किसी के ऊपर डिपेंड रहते हैं, अपने सीनियर्स पे डिपेंड रहते हैं कि कैसे ड्राफ्ट करें, कोई एप्लीकेशन कैसे ड्राफ्ट करें, न्यायालय में लगने वाली अर्जियां कैसे ड्राफ्ट करें। उसको आज क्लियर करने के लिए कि ये पाँच मिनट का छोटा सा video lecture है। मैं उम्मीद करता हूँ यदि इन जो मैं टिप्स इस लेक्चर में दूंगा, यदि junior advocates या law के स्टूडेंट उसको फॉलो करेंगे तो definitely they will get very strong legal drafting skill. जैसा कि मैं आपको बताऊं कि मैंने अभी तक मेरे 2000 से अधिक legal आर्टिकल्स पब्लिश हो चुके हैं। दो, इसके अलावा मैंने करीब 5000 से अधिक legal ड्राफ्टिंग कर चुका हूं। तो उस हिसाब से मेरे जो अनुभव हैं वो मैं एक शॉर्ट लेक्चर में आपके सामने रखना चाहूँगा। और ये legal, ये जो legal ड्राफ्टिंग का लेक्चर है ये किसके लिए यूज़फुल है? law स्टूडेंट्स के लिए यूज़फुल है, law interns जो इंटर्नशिप कर रहे हैं ऐसे स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, junior advocates के लिए इंपॉर्टेंट है, because they are feeling difficulties and dependency over the legal drafting skill. So today's lecture is for legal drafting skill. और आपको पता है कि हम जब LLB कर रहे थे तो उस LLB में एक सब्जेक्ट हुआ करता था, that was called drafting and pleading. और ड्राफ्टिंग और प्लीडिंग को इसीलिए इंसर्ट किया गया था ताकि चूंकि आपको जब कोर्ट में जब जाएंगे तो कोर्ट में सिर्फ आर्ग्यूमेंट से काम नहीं चलने वाला है, कोर्ट में आपको अर्जियां भी ड्राफ्ट करनी पड़ेगी। तो ड्राफ्टिंग के क्या नियम होते हैं, प्लीडिंग्स कैसे की जाती है, जिसको हम हिंदी में अभिवचन कहते हैं, किस प्रकार से प्लीड करना है, उसके बारे में ये विषय हुआ करता था। लेकिन LLB में हम इस पर ध्यान नहीं देते थे, लेकिन यह, यह विषय अत्यंत महत्वपूर्ण विषय होता है। आपको पता है हमको आफ्टर बीइंग अ advocate जब हम अधिवक्ता बनते हैं तो हमें कॉन्ट्रैक्ट, अनेक कॉन्ट्रैक्ट सुबह से शाम तक बहुत कॉन्ट्रैक्ट देखने पड़ते हैं, अनुबंध देखने पड़ते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट का कैसे निर्माण किया जाता है, कॉन्ट्रैक्ट में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, एग्रीमेंट्स, करार, कोई भी करार बनता है तो उस करार में कैसे ड्राफ्ट करना चाहिए, कोई भी एप्लीकेशन न्यायालय में भले वो फौजदारी यानी क्रिमिनल मामले हों या civil मामले, उसमें जो आवेदन लग बनते हैं वो किस प्रकार से बनना चाहिए, उसका क्या फॉर्मेट होता है, वो सब बातें ड्राफ्टिंग प्लीडिंग के पेपर में सिखाई जाती थी। और कोर्ट में से अनेक आवेदन सुबह से शाम तक जो लोग कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं उनको बहुत सारे आवेदन बनाने पड़ते हैं, भले वो दावे में हो, प्रति दावे में हो, मतलब प्लेंट में हो या रिटर्न स्टेटमेंट में हो। जो लोग दूसरी प्रैक्टिस करते हैं, राजस्व की प्रैक्टिस करते हैं, वहाँ पर भी legal स्किल की ड्राफ्टिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसके लिए मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा, यदि आप इसको कवर करेंगे तो definitely you will be very master in the legal drafting skill. सबसे पहले तो legal वर्ड्स, आपकी ड्राफ्टिंग मजबूत तब होगी जब आपके पास legal वर्ड्स का खजाना हो, legal वर्ड्स की वोकेबलरी हो। और legal वर्ड्स की वोकेबलरी आसानी से हर जगह अवेलेबल है। ब्लैक की एक डिक्शनरी आती है, अब उसमें से रोज़ आठ दस आठ दस legal वर्ड जरूर देखें, कानूनी शब्द देखें। इन कानूनी शब्दों को देखने का एक और आसान तरीका है, आप लोगों ने एक्ट पढ़े, आपके पास बैर एक्ट होते हैं, आपके पास टेक्स्ट बुक होती है, उन टेक्स्ट बुक में से एक दो पेज रोज़ पढ़ें, उस एक दो पेज में से आपको आठ दस ऐसे शब्द मिलेंगे। ये शब्द जो है उसका अर्थ आप ढूंढिए, उसके सिनोनियम देखिए, पर्यायवाची देखिए, एंटोनियम्स देखिए, विलोम शब्द देखिए, और उसके बाद इन शब्दों को एक कॉपी में सहेज के रखें। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि legal वर्ड्स का खजाना आपके पास जितना बड़ा होगा उतना अच्छा आपका ड्राफ्टिंग और ड्राफ्टिंग और legal राइटिंग की स्किल डेवलप होगी। उसके बाद थोड़ा ग्रामर और वोकेबलरी, ग्रामर और वोकेबलरी पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। ग्रामर के लिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई क्लास ज्वाइन करें, ग्रामर के लिए सिंपली आप एक काम करें, जो ग्रामर कंपोजिशन है उसके लिए जो न्यूज़पेपर्स आते हैं, जितने भी समाचार पत्र आते हैं, उस समाचार पत्र का एडिटोरियल पेज एक बार देखें। हर समाचार पत्र के बीच में छठे सातवें पेज पे एक एडिटोरियल यानी संपादकीय पृष्ठ होता है, उस संपादकीय पृष्ठ पे अनेक विधिक आलेख भी आते हैं। ऐसे आलेख आते हैं जो विधिक हैं, जो कानूनी हैं, उनको थोड़ा सा रोज पढ़ें, एक क्यूरियोसिटी के हिसाब से पढ़ें, उसको सीखने के हिसाब से पढ़ें। सिर्फ ऐसा नहीं कि एक नॉवेल या उपन्यास पढ़ रहे हैं उस हिसाब से नहीं पढ़ें, उसको सीखने के हिसाब से एडिटोरियल पेज को पढ़ने की हैबिट डालिए। पढ़ने की हैबिट डालेंगे डेफिनेटली आपको बहुत सारे ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जो आपको legal ड्राफ्टिंग स्किल में बहुत मदद करेंगी। अब मैं आपको बहुत सिंपल टिप्स बता रहा हूँ किस प्रकार से आप legal ड्राफ्टिंग स्किल को अच्छे से डेवलप कर सकते हैं। सबसे पहले हर घर में हमारे हमा-, हमारे मकान में रजिस्ट्री होती है, आप सभी के पास रजिस्ट्री मकान में होगी, तो अपने घर की जो रजिस्ट्री एक बार ज़रा रजिस्ट्री को पढ़ लीजिए। रजिस्ट्री में क्रेता विक्रेता क्या पॉइंट्स हैं उनको थोड़ा सा आप देखिए। तो रजिस्ट्री हमारे पास होती है, कई बार आप लोगों के पास विल का ड्राफ्ट होता है, वसीयत का ड्राफ्ट होता है, उसे देखिए। लैंडलॉर्ड टेनेंट एग्रीमेंट, मकान मालिक किराएदार का जो एग्रीमेंट होता है, जरा एक बार उसको अच्छे से पढ़ें। सिर्फ पढ़ना नहीं है, उसको सीखने के हिसाब से पढ़ना है। उसके बाद आपका सीआरपीसी सभी के पास है। सीआरपीसी के शेड्यूल टू में, यानी सीआरपीसी में आपको पता है दो शेड्यूल है, दो अनुसूचियां हैं, तो उसकी जो सेकंड शेड्यूल है, सेकंड शेड्यूल में छप्पन फॉर्म दे रखे हैं। समन का फॉर्म है, समन का फॉर्मेट है, वारंट का फॉर्मेट है, अटैचमेंट यानी कुर्की का फॉर्मेट है। तो जरा एक बार दो दो फॉर्म रोज देखते जाएं कि किस प्रकार से उसका फॉर्मेट है, एक बार आपको समझ में आएगा। आपको पता है कि हमारे कोर्ट में उर्दू शब्द बहुत चल रहे हैं। उर्दू शब्दों में मुख्तियारनामा, जिसको अपन हिंदी में अधिकार पत्र या अंग्रेजी में power ऑफ attorney बोलते हैं, तो मुख्तियारनामा का एक बार जरा ड्राफ्ट देखिए कि कैसा मुख्तियारनामा बना हुआ है।
इसी कोई विल को उर्दू में वसीयत कहा जाता है तो वसीयत का फॉर्मेट एक बार चेक करिए। अर्जियाँ, विभिन्न प्रकार की अर्जियाँ आपको पता है, फौजदारी और civil दीवानी मामलों में बहुत सारी अर्जियाँ बनती है, उन अर्जियों को एक बार देखें। आपके पास कोई भी अगर फाइल हो, उस फाइल के अंदर कौन कौन सी अर्जियाँ लगी है, किस सीपीसी के किस आदेश और नियम में अर्जी लगी है, सीआरपीसी के किस प्रोविज़न के अंदर अर्जी लगी है, उस अर्जियों को एक बार आप देखिए। अर्जी का एक तो अर्जी की वो प्रोविज़न देखिए और उसके अंदर का कंटेंट देखिए कि उसके लिए क्या कंटेंट, उसमें से कुछ शब्द निकालिए। अर्जी, शिकायतें, हम एसपी को, पुलिस अधिकारियों को शिकायतें देते हैं, उन शिकायतों में क्या बातें होनी चाहिए, किन महत्वपूर्ण बिंदुओं का ध्यान रखना चाहिए, वो शिकायतों को जरा आठ दस शिकायतें आप पढ़ेंगे तो उसमें धीरे धीरे आप भी कोई भी कंप्लेंट ड्राफ्ट करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। फौजदारी आवेदन, जो लोग क्रिमिनल प्रैक्टिस करते हैं उसमें फौजदारी आवेदन बहुत लगते हैं, उन फौजदारी आवेदनों को एक बार जरा गौर से देखिए। ये चीज़ें आपकी जो legal ड्राफ्टिंग स्किल है उसको डेवलप करेंगी और जितने भी एप्लीकेशंस है और एक कॉपी में उन सबके शब्दों को, उनके फॉर्मेट्स को कोशिश करके नोट करें तो ज़्यादा बेटर होगा। इसके बाद रेगुलर राइटिंग, और अपना राइटिंग स्किल छोड़ना नहीं है, जैसा भी आपको आए उसको राइटिंग, उसको लिखने का अपना जो आदत है उसको डेवलप करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने आखिरी में लिखी है, रीडिंग हैबिट। आजकल लोगों की रीडिंग हैबिट ख़त्म होती जा रही है। आजकल हमको जो कुछ भी सुनना है सीधे हम इंटरनेट के माध्यम से उसको कवर करते हैं। ये चीज़ को थोड़ा सा दूर करें, वो भी करें, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रीडिंग स्किल को डेवलप करना है। रीडिंग स्किल कहाँ से आएगी? अपनी कानून की किताबों को पढ़कर, अपने न्यूज़पेपर्स को पढ़कर। रीडिंग जितना आप पढ़ने का आप में अगर आपने हैबिट डेवलप कर दी तो डेफिनेटली आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आज का ये जो लेक्चर था, मैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि जितने भी law स्टूडेंट्स हैं या जूनियर हैं, जो interns हैं, उन लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। कृपया इन टिप्स को आप अपनाएंगे तो डेफिनेटली आप अपनी legal drafting स्किल में इंप्रूवमेंट पाएंगे। Thank you very much. Kindly subscribe my channel Law Easy.